हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल MJT Education में। तो दोस्तों, गैसों से संबंधित आपने बायल और चार्ल्स का नियम तो आपने सुना ही होगा। तो यहाँ से क्या होता है, कुछ लोग क्या करते हैं, इसको रट लेते हैं। तो आइए, ये कुछ है नहीं, इसको हम लोग आराम से समझेंगे। जो जनरली चीजें होती हैं दोस्तों गैसों से संबंधित, वह सब कुछ आप जानते हैं। इन्होंने बस सिंपल सा बता दिया है उसी बात को जो कुछ आप जानते हैं पहले से ही, उसी को बात को उन्होंने बता दिया, इसी को नियम बोल दिया गया दोस्तों। देखिएगा इन्होंने क्या बताया। पहली बात हम लोग चार्ल्स का नियम ले लेते हैं। चार्ल्स ने यही बता दिया कि अगर, अगर आप किसी भी गैस का तापमान बढ़ा देते हैं तो उसका आयतन बढ़ जाएगा। जाहिर सी बात है, अगर दोस्तों हम लोग कोई भी पानी मान लीजिए द्रव भी ले लेते हैं, कोई गैस भी ले लेते हैं, अगर उसको हम लोग गर्म कर दें, इसका टेम्परेचर ही बढ़ा दें, तो इसका आयतन बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? उबल जाएगा, उबलेगा तो गैस बनेगा, भाप बनेगा, बढ़ जाएगा। यही हो गया नियम दोस्तों किसका, चार्ल्स का। लेकिन एक इन्होंने ये दे दिया कि आपको दाब स्थिर रखना पड़ेगा, प्रेशर स्थिर रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि इस पर प्रेशर डाल दीजिए ऊपर से और नीचे से गर्म कीजिए दोस्तों, तब थोड़ी आयतन बढ़ेगा। तो उन्होंने यही बताया था कि अगर आप लोग दाब स्थिर रखते हैं तो जो उसका आयतन होता है गैस का, उसका आयतन टेम्परेचर के अनुक्रमानुपाती है, यानी जितना टेम्परेचर बढ़ाएंगे उतना ही आयतन उसका बढ़ेगा। यहां पर एक कह सकते हैं एक मोमबत्ती जल रही है, यहाँ पर इतना ही आयतन है, यहाँ पर तीन तीन मोमबत्ती लगा दिया, इसका आयतन ही बढ़ गया। कितना आसान है, यही तो है इनका। बस याद रखना है कि क्या स्थिर, दाब स्थिर। ऐसे ही आ गए थे अपने बायल भैया। बायल ने क्या बताया कि आप लोग ताप स्थिर रख दीजिए, ताप स्थिर रखने के बाद आप लोग क्या करिए, आयतन उसका जो है गैस का प्रेशर के व्युत्क्रमानुपाती होगा। सही बात है दोस्तों, अगर हम लोग किसी भी गैस को, यहां पर इतना गैस है, अगर इसको दबा दे, इस पर प्रेशर डाल दें, तो इसका आयतन ही घट जाएगा। तो वही तो उन्होंने बताया कि अगर आप, आप लोग प्रेशर को बढ़ाएंगे तो आयतन घट जाएगा दोस्तों, अगर प्रेशर कम रहेगा तो आयतन बढ़ जाएगा। तो यही तो है दोस्तों, उल्टा हो गया इसका आयतन। इन्होंने क्या बताया था कि अगर आप लोग ताप स्थिर रखते हैं, यहां भी एक है मोमबत्ती जलाना है, यहां भी एक है मोमबत्ती जलाना है, लेकिन क्या करना है दोस्तों, दाब को अगर आप लोग बढ़ा रहे हैं, यहां पर दाब कम है, इसको दाब दिया घचाक से नीचे, जब दाबा तो इसको दाब दिया, आयतन ही कम हो गया इसका। जब आयतन ही कम कम हो गया तो ही इसका नियम हो गया दोस्तों बायल का नियम। तो याद रखिएगा वी अनुक्रमानुपाती टी हो गया चार्ल्स का नियम और वी व्युत्क्रमानुपाती अनुपात पी हो गया किसका दोस्तों, बायल का नियम हो गया। आइए यहां से और कुछ फार्मूला क्या निकलता है इसको हम लोग देख लेते हैं। इन्होंने क्या बताया था बताइएगा। इन्होंने दोस्तों चार्ल्स ने यही तो बताया है कि जो आयतन होता है वी अनुक्रमानुपाती टी, यानी टी के जो है परम ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। तो जब भी अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाया जाता है तो एक नियतांक आ जाता है और इस नियतांक को हम लोग क्या मान ले रहे हैं, यहाँ पर टी मान ले रहे हैं। तो v अपान टी बराबर क्या हो जाएगा बताइए, नियतांक आ जाएगा। तो जब नियतांक आ जाएगा, मान लेते हैं कोई वही गैस है और उसका गैस का अलग टेम्परेचर है और अलग प्रेशर है, अलग आयतन है दोस्तों। तो एक गैस के लिए भिन्न ताप पर दोस्तों, भिन्न ताप पर क्या हो जाएगा एक गैस के लिए दोस्तों, V1 बटा T1 बराबर V2 बटा T2, यही फार्मूला होता है दोस्तों चार्ल्स के नियम के अनुसार। आ जाते हैं, इन्होंने क्या बताया था, इसको आराम से फार्मूला निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे बताइएगा। बायल ने क्या बताया, जो आयतन होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है प्रेशर के यानी दाब के। तो यहाँ पर क्या अनुक्रमानुपाती का चिन्ह आप हटा देंगे तो एक नियतांक आ जाएगा और नियतांक को हम लोग के लिख दे रहे हैं, इंटू वन अपान पी मान ले रहे हैं। अब क्या करेंगे, पी का वी में यहाँ पर गुणा करेंगे, पी वी बराबर क्या आ जाएगा, एक के एक नियतांक ही है तो है, तो नियतांक यहाँ पर लिख दिया हमने, हो गया नियतांक। तो किसी भी गैस के लिए अगर उसका प्रेशर अलग अलग रहे तो उसका आयतन भी अलग होगा, तो उसके लिए क्या हो जाएगा दोस्तों, P1 V1 बराबर P2 V2 हमेशा क्या रहेगा, नियतांक ही रहेगा, मतलब समान ही रहेगा उस गैस का दोस्तों। ये होता है P1 V1 बराबर P2 V2 और ये होता है V1 upon T1 बराबर V2 upon T2। Formula याद रखिएगा दोस्तों, सवाल पूछ लिया जाता है। आइए अब एक होता है दोस्तों आदर्श गैस समीकरण, यहां से भी क्वेश्चन बन जाता है, किसके नियम से बनाया गया है आदर्श गैस समीकरण। तो दोस्तों वही चीज है, आदर्श गैस का समीकरण चार्ल्स के नियम से और बायल के नियम से बनाया गया है दोस्तों। कैसे देखिएगा, चार्ल्स ने बताया वी अनुक्रमानुपाती टी और बायल ने बताया वी अनुक्रमानुपाती वन अपान पी। इसको दोनों दोस्तों समेट दिया गया, वी को वी को समेटा तो एक का मिला वी अनुक्रमानुपाती टी को एक इसमें गुणा किया टी मिला, अपान में पी कर दिया, अनुक्रमानुपाती चिन्ह हटाया के आ गया, तो वी अनुक्रमानुपाती के इंटू टी अपान पी आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, पी का वी में गुणा कर दिया, पी वी अपान टी कर दिया, तो पी अपान टी बराबर के ही बचा ना, तो के को हम लोग क्या बोल देंगे, नियतांक बोल देंगे दोस्तों। तो पीवी बटा टी बराबर के एक नियतांक हो गया। और यहीं पर आ गए थे अपना आवोगाद्रो अपना नियम लेकर के दोस्तों। एक आवोगाद्रो का नियम होता है। आवोगाद्रो ने बताया कि अगर आप किसी भी गैस का ताप स्थिर रखें, दाब स्थिर रखें, आयतन स्थिर रखें, तो उसका जो मात्रा होती है, आयतन की जो मात्रा होती है वह मोलों की संख्या यानी एन के अनुक्रमानुपाती होती है दोस्तों। मोलों की संख्या एन के अनुक्रमानुपाती होती है, इसीलिए जो मात्रा हो गई किसी भी गैस की मात्रा, मात्रा बराबर के बराबर एन इंटू are हो जाता है। तो यही दोस्तों के और के इसको बराबर कर दिया गया है, पीवी बटा टी बराबर एन इंटू are कर दिया गया, पीवी बटा टी के के जगह पे एन आर कर दिया गया, तो पीवी बराबर एन इंटू आर टी कर दिया गया। इसी को दोस्तों बोलते हैं आदर्श गैस समीकरण। अगर आपसे पूछ लिया जाए आदर्श गैस समीकरण क्या होता है, तो पीवी बराबर एन आर टी, आदर्श गैस समीकरण हो गया दोस्तों। बस यही था सिंपल गैस का नियम। और अगर आपसे पूछे कि विसरण दर का, गैसों के संबंधित विसरण दर का नियम किसने दिया है, तो ग्राहम ने दिया है दोस्तों। और इसमें अणुभार से संबंधित उन्होंने नियम दिया है कि जितना ज्यादा अणुभार होगा उतना ही कम दोस्तों क्या होगा, गैस का विसरण दर होगा। तो व्युत्क्रमानुपाती होता है, उसमें अणुभार के संबंधित विसरण का दर नियम याद रखिएगा दोस्तों। विसरण दर नियम किसने दिया था, विसरण दर नियम गैस का तो दिया था ग्राहम ने, इसको याद रख लीजिएगा। ये हो गया दोस्तों गैसीय नियम। तो बताइएगा, कमेंट कीजिएगा कैसा लगा है वीडियो आपको। तो शाम सात बजे हमारी लाइव क्लास होती है साइंस का, आप लोग आइए, डेली अपना प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों। तीस क्वेश्चन के साथ बेहतरीन प्रैक्टिस हम लोग साइंस का करते हैं, खासकर रेलवे ग्रुप डी के लिए। तो दोस्तों आइए MJT Education से जुड़िए, आपका साइंस बेहतर होगा, ये मैं गारंटी देता हूं दोस्तों। कोई भी टॉपिक हो, कोई भी सेक्शन हो, चाहे केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, बायोलॉजी हो, आप कमेंट करिए दोस्तों, हम आपको इसका सॉल्यूशन देंगे। आपको कम से कम समय में आपको समझा करके, ये देखिएगा कितना, लगभग सात से आठ मिनट में हमने आपको समझा दिया है, कम से कम में सम-, समय में हम आपको समझा देंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।